हाई फ्रेड्स नीता फिरसोई में आपका स्वागत है मैं आज आपके लिए कच्चे आम का मेठामबा लेकर आई हूँ या उसे मीठा अचार भी बोलते हैं बहुती स्वादिश्ट होता है आईए मैं आपको इसकी सामगरी बता दू आज हम आपको कच्चे आम का मेठामबा बताएंगे जिसे मीठा चार भी बोलते हैं इसमें हमने दो लैसुन की गाठ ले ली है इसे चिल कर हमने कुचल लिया है देखिए बहुत अच्छे से कुचलना है लैसुन को आधा किलो आम लिया है उसमें हमें 200 ग्राम गुड लेना है गुड को हमने अच्छे से बारिक कर लिया है इसमें दोटी इस्स्पून मेथी इसे भी हमने दर्दरा पीस लिया है आधी तीस्पून रही आधी टीस्पून जीरा हाफ टीसmen फ़ल्दी पाउडर वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर तुटीस elements नमक और एक टेबल इस्पूर तेल लगेगा, हमने सरसो का तेल लिया है, सबसे पहले हम आम के छिलके उतार के, इसे पतले-पतले पीसे में कट कर लेंगे, हमने आम का छिलका उतार लिया है, और देखिए इसके पतले-पतले पीसे कट कर लिया है, हमें इतने पीसे सैयार कर लेना ह इस साइस में इसकी हमने गुठली हटा दिये हैं चलिए अब अचार बनाना स्टार्ट करते हैं देखिए हमने कड़ाई रखी है और गैस अन कर दिया है हमें मिडियम फ्लेम रखना है और यह जो सरसो का तेल है एक टेबल स्पून हमने सरसो का तेल ले लिया है बहुत कम लगत डाल दिया हमें हमें आचे कम कर लेना है अब हम इसमें पुचल के रखा था लैसुन शोरुप कुम नहीं है अब हम इसमें यह में की नमाग में चार्ट करते हैं और हल्वी तीनों से डाल देंगे इसे भी हम बस दो तिन सेकेंड के लिए भून लेंगी है है यह देखिए भून गया है हल्वी मिल्ची अब हम इसमें यह पीशे जाल देते हैं और गोड़ साथी में डाल देंगे अब इसे हम अच्छी तरह हमने आच मिडियम कर लिया है इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेते हैं देखिए गुड़ मेल्ट हो रहा है कि हमें भीडियम फ्लेम पर ये बनाना है इसे देखिए स는데 कि जो किसे से या रहे है हमें दस लगता है इसे पकाने में देखिए हमाएं चम्माच चलाते रहना है अभी पांच प्रेंद हुआ है और पांच मिनेट हमें इसे पकाने देखिए दस मिनेट हो चुके हैं पीसेज भी पार दसी हो गए हैं अगर पार दसी हो जाए तो आप समझ जाए कि अचार बन गया है अब हम फ्लेम बन कर देते हैं और इसे सर्विंग डिस में निकार लेंगे देखिए कच्चे आम का में थांबा बन कर तयार है इसे मीठा चार भी बोलते हैं बहुत ही स्वादिश्ट होता है आप इसे पंध्रा दिल तक बहार रख सकते हैं यह अगर लंबे समय तक श्टोर करना है तो आप फ्रीज में 2-3 मैना रख सकते हैं बहुत ही स्वादिश्ट यदिया नमस्कार